Hello everyone, welcome to agriculture and G K. आज हम बात करेंगे important questions for National Seed Corporation Limited exam की वीडियो के पार्ट थर्ड के बारे में। दोस्तों, इससे पहले हमने इस टॉपिक के ऊपर दो वीडियोस और अपलोड की हुई हैं। ये हमारी Selection Series चल रही है। अगर आप इन वीडियो को फॉलो करोगे तो आपको सिलेक्शन में काफ़ी हेल्प मिलेगी इन वीडियोस से। तो अगर आपने वीडियोस नहीं देखी हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से आप हमारी वो वीडियोस देख सकते हो। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। क्वेश्चन नंबर एक, bio fertilizer is suitable for sugarcane crop. इसका आंसर है एजेटोबैक्टर। दोस्तों, बात करते हैं शुगरकेन क्रॉप के बारे में। तो शुगरकेन का बॉटनिकल नेम होता है सैकेरम ऑफिसिनेरम, इसे बोलते हैं नोबेल केन। इसकी फैमिली है ग्रेमिनी या पोएसी। इसमें क्रोमोसोम नंबर होते हैं two n is equal to eighty. इसके इन्फ्लोरेसेंस को एरो बोलते हैं और शुगर केन जो है C three short day plant है। इसकी ओरिजिन हुई थी न्यू गुइनिया में। Next question, which plant growth regulator is used for breaking dormancy. इसका आंसर है जिब्रेलिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, CIPHET Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology is situated at. इसका आंसर है दोस्तों लुधियाना, पंजाब। बात करते हैं कुछ और Agriculture Engineering इंस्टीट्यूट के बारे में और उनके लोकेशन के बारे में, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। पहला था सीपेट जो कि था लुधियाना पंजाब में। दूसरा है आपका Central Institute of Agricultural Engineering, ये पड़ता है भोपाल मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है आपका Central Institute of Research on Cotton Technology, ये पड़ता है मुंबई में। नेक्स्ट है आपका National Institute of Research on Jute and Allied Fibre Technology, ये पड़ता है कोलकाता में। नेक्स्ट है आपका Indian Institute of Natural Resins and Gums, ये पड़ता है रांची झारखंड में। नेक्स्ट है आपका Indian Agricultural Statistics Research Institute, ये पड़ता है नई दिल्ली में। Next question, crop grown for attracting insects is called. इसका आंसर है टैप ट्रैप क्रॉप। दोस्तों, जो ट्रैप क्रॉप होती हैं ये किसी मेन क्रॉप के जो है बाहर जो उसकी बाउंड्री होती है उस पर इनको लगाते हैं और बीच में मेन क्रॉप रखते हैं। ये ट्रैप क्रॉप जो है, जो इंसेक्ट पेस्ट होते हैं वो इन पे लग, लगते हैं और मेन क्रॉप जो है इससे बच जाती है इंसेक्ट पेस्ट से। तो ट्रैप क्रॉप को यूज करते हैं इंसेक्ट पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। ये एक बायो बायो कंट्रोल एजेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, unit of measurement of cloud cover is. इसका आंसर है octa. Next question, the shape of furrow slice cut by desi plough is. इसका आंसर है V shape. Next question, for late sown wheat seed rate is. इसका आंसर है one twenty five to one fifty kilogram per hectare. अब बात करते हैं व्हीट क्रॉप के बारे में। तो व्हीट का साइंटिफिक नेम होता है ट्रिटिकम एस्टिवम। इसकी फैमिली है ग्रेमिनिया पोएसी। इसमें क्रोमोसोम नंबर होते हैं two one is equal to forty two. ये हेक्साप्लाइड प्लांट है और इसमें इसके जो इन्फ्लोरेसेंस होता है इसको बोलते हैं ईयर या स्पाइक। इसमें प्रोटीन को बोलते हैं ग्लूटेन और इन केस ऑफ राइस उसकी प्रोटीन को बोलते हैं डीजी वोजेन। टेस्ट वेट इसका होता है फोर्टी ग्राम। टेस्ट वेट क्या होता है दोस्तों? टेस्ट वेट होता है एक हज़ार दानों का जो भार होता है उसको बोलते हैं टेस्ट वेट। और इसकी ओरिजिन हुई थी साउथ वेस्ट एशिया तुर्की में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, recommended ratio of wheat mustard inter cropping is. इसका आंसर है टेन रेशियो वन। मतलब जो है व्हीट मस्टर्ड के इंटरक्रॉपिंग में जो है दस पेड़ लगाएंगे आप जो है व्हीट के और एक पेड़ लगाएंगे आप जो है मस्टर्ड का, ये रहता है रेशियो। दोस्तों बात करते हैं मस्टर्ड क्रॉप के बारे में। तो मस्टर्ड या सरसों, इसका बॉटेनिकल नेम होता है ब्रैसिका जंसिया, जिसे हिंदी में बोलते हैं इंडियन मस्टर्ड। इसकी फैमिली है क्रूसीफेरी। इसकी वैरायटीज़ है दोस्तों वरुणा, पूसा जय किसान, पूसा कल्याणी, बिनोय, वरुणा, पूसा बोल्ड, रोहिणी क्रांति, आशीर्वाद, बसंती। इसमें जो है पूसा जय किसान और पूसा कल्याणी, पूसा बोल्ड, आशीर्वाद, बसंती, वरुणा काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटियाँ हैं। और जो पजंसी होती है मस्टर्ड में, ये होती है आइसोथायोसाइनेट के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, most suitable temperature for growth of maize. इसका आंसर है थर्टी टू डिग्री सेल्सियस। बात करते हैं मेज क्रॉप के बारे में। तो मेज क्रॉप के बारे में दोस्तों हम डिटेल में इससे पहले जो वीडियो हमने अपलोड की थी इंपॉर्टेंट questions की, उसमें डिस्कस कर चुका हूं मैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप वो वीडियो देख सकते हो। बात करते हैं कुछ और इम्पॉर्टेंट पॉइंट के बारे में मेज के बारे में। तो मेज का मेज की जो ओरिजिन है वो हुई थी सेंट्रल अमेरिका में। इसे क्वीन ऑफ सीरियल बोलते हैं।
और इसकी प्रोटीन को बोलते हैं जेन। मेज जो है डिफिशियंट होता है ट्रिप्टोफान और लाइसिन में। मेज के फ्लावर को बोलते हैं टैसल। टैसल होता है इसका मेल फ्लावर और इसके फीमेल फ्लावर को बोलते हैं सिल्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका seed rate of Kabuli gram is. इसका आंसर है seventy five to one hundred kilogram per hectare. दोस्तों बात करते हैं चिक पी बंगाल ग्राम के बारे में। तो चिक पी या बंगाल ग्राम, इसे हिंदी में बोलते हैं चना। इसका साइंटिफिक नेम होता है दोस्तों साइसर एराइटिनम, और अगर काबुली ग्राम है तो इसे कहेंगे साइसर एराइटिनम वैरायटी काबुलियम। इसकी ओरिजिन हुई थी अफगानिस्तान में। इसमें क्रोमोसोम नंबर होते हैं, जो देसी होता है उसमें होते हैं चौदह और जो काबुली होता है उसमें होते हैं सोलह क्रोमोसोम नंबर। इसकी फैमिली है लेग्यूमिनेसी या फेबेसी, और जो ग्राम है ये एक C three long day plant है। इसकी इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ हैं Avrodhi, Gaurav, Aparna type two, Pusa two hundred nine, B G two hundred fifty six, Radhe. Next question है आपका P D R fourteen is a variety of. इसका आंसर है राजमा या फ्रेंच बीन। दोस्तों जो फ्रेंच बीन होती है राजमा, ये एक ऐसी लेग्यूमिनस क्रॉप है जो नाइट्रोजन फिक्स नहीं करती है। बात करते हैं फ्रेंच बीन या राजमा के बारे में, तो इसका बॉटनिकल नेम होता है फैसियोलस वल्गैरिस। इसकी ओरिजिन है मैक्सिको। इसका टेस्ट वेट होता है साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ ग्राम। इसकी फैमिली है लेग्यूमिनेसी या फेबेसी। सीड रेट इसकी होती है सौ से एक सौ बीस kilogram per hectare. Next question है आपका most suitable soil for groundnut is. इसका आंसर है sandy to sandy loam soil. दोस्तों अब बात करते हैं ग्राउंडनट क्रॉप के बारे में। तो ग्राउंडनट को peanut, monkey nut, earth nut भी बोलते हैं। इसका बॉटनिकल नेम होता है अरेकिस हाइपोजिया और इसकी फैमिली है लेग्यूमिनेसी या फेबेसी। इसकी ओरिजिन हुई थी ब्राज़ील में। ये C three short day self pollinated crop है। इसमें ऑयल होता है forty to forty five percent. इसके ये केक में नाइट्रोजन होता है सेवन पॉइंट एट परसेंट और इसका मेजर पेस्ट है व्हाइट ग्रब। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों soil content of sunflower seed is. इसका आंसर है दोस्तों twenty eight to thirty five percent.
बात करते हैं सनफ्लावर क्रॉप के बारे में। तो सनफ्लावर का बॉटनिकल नेम होता है हेलियंथस एनस। इसके इन्फ्लोरेसेंस को बोलते हैं कैपिटुलम। इसकी ओरिजिन हुई थी मैक्सिको में। और सनफ्लावर सीड में जो रेंसिडिटी होती है ये ऑक्सीडेशन से होती है। ये इंडिकेटर प्लांट है बोरान डिफिशियंसी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है blossom end rot of tomato caused by deficiency of. तो ये जो है कैल्शियम की डिफिशियंसी से होता है। बात करते हैं टोमेटो क्रॉप के बारे में। टोमेटो का बॉटनिकल नेम होता है लाइकोपर्सिकन एस्कुलेंटम। इसकी फैमिली है सोलेनेसी। इसकी ओरिजिन हुई थी पेरू में। इसके फ्रूट को बोलते हैं बेरी और इसका जो लाल रंग होता है लाइकोपिन से होता है। इसकी सीड रेट होती है साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम पर हेक्टेयर और ये सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है। इसकी इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ हैं दोस्तों पूसा रूबी, अर्का विकास, पूस पंजाब छुहारा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटी है और कई बार आई हुई है Nscl के एग्जाम में। पूसा शीतल, पूसा गौरव, स्यूक्स, फ्लेयर सर्व, रोमा, हिसार ललित, ये इंपॉर्टेंट वैरायटीज हैं, हैं दोस्तों, इनको आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Pusa Deepali is a variety of. इसका आंसर है कॉलीफ्लावर। दोस्तों जो ये कॉलीफ्लावर ग्रुप की जो क्रॉप्स होती हैं इनके सबके साइंटिफिक नेम आप याद आप जो याद कर लीजिएगा, क्योंकि इनके साइंटिफिक नेम से क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है आपके। बात करते हैं कॉलीफ्लावर क्रॉप के बारे में। तो कॉलीफ्लावर का बॉटनिकल नेम होता है ब्रेसिका ओलेरेसिया वैरायटी बोट्राइटिस। इसकी फैमिली है क्रूसीफेरी। इसके फ्रूट को बोलते हैं कर्ड। ये पिछले बार जो है एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था। और इसके सीड रेट हो, होती है साढ़े चार सौ से सात सौ ग्राम। इसका जो व्हिपटेल डिजीज़ होता है ये मोलिब्डेनम की डिफिशियंसी से होता है और जो ब्राउनिंग होता है ये बोरान की डिफिशियंसी से होता है। बटनिंग जो इसमें होती है वो एन टू की डिफिशियंसी से होती है, नाइट्रोजन की डिफिशियंसी से बटनिंग होती है इसमें। इसकी इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ हैं Pusa Deepali, Pusa Himani, Pusa snowball, Pusa Sharad, early Kumari, Pusa Ketaki. तो दोस्तों ये थी important questions of N S C L video की पार्ट थर्ड। उम्मीद करता हूँ आपके लिए हमारी ये वीडियो यूजफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और इसी तरह की यूजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching, best of luck to all of you.